अज़ो प्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई चेनर लटा की लाइबरेरी आज मैं आपके साथ बहुती सुन्दर बहुती आसान पैटर्न सियर करनी जा रही हूँ यह पैटर्न हमारा सिंगर कलर में है आप इस पैटर्न को औल प्रोजक्ट में अपलाई कर सकते हैं यह पैटर्न हमारा फ्रंट साइट से बनना स्टार्ड होता है दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सस्क्राइब कीजिए न्यू वीडियो की नोट्विकेशन के लिए पहला आइकन दवाना न भूलें वीडियो आपको कैसी स्टार लेंगे धागा अपनी साइड दो फन्दे उल्टे बनेंगे एक और दो फिर धागा पिछे करेंगे दो फन्दे सीधे धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनलेंगे धागा पीछे दो फंदे सीधे बुनेंगे धागा अपनी साइड दो फंदे धागा पीछे दो फंदे सीधे बुनेंगे धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे धागा पीछे दो फंदे सीधे बुनेंगे लास्ट का फंदा सीधा तो देखिए ये front side से हमारी pattern की first row complete हो गई अब देखिए back side से second row, second row में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और back side से हमने second row को उल्टा बुनते हुए complete करना है पूरे pattern में हमने back side से यही process repeat करना है ये देखिए back side से हमारी second row complete हो गई ये second row को हमने उल्टा बुनते हुए complete किया अब देखिए front side से third row अब third row में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे अब देखिए first row में हमने दोनों फंदे उल्टे बुने थे अब देखिए यहाँ पे एक फंदा सीधा बुनेंगे third row में एक फंदा सीधा धागा अपनी side आप देखे ये जो नेस्ट उल्टा फंदा है जो हमने फर्स ट्रो में उल्टा बुना था इसको हमने उल्टा ही बुन लेना है और देखे जो फर्स ट्रो में हमने दो फंदे सीधे बुने थे इन में से एक फंदा उल्टा बुनेंगे तो देखे दो फंदे उल्टे आगे धा धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे बुने लेंगे, यह फ्रंट साइड से हमारी थर्ड रोव है पैटर्न की, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे धागा पीछे लास्ट में देखे एक फंदा सीधा है और जो हमारा एक्स्ट्रा फंदा है इसको भी हमने सीधा बुन लेने तो देखे ये फ्रंट साइड से हमारी पैटन की थर्ड रो कंप्लेट हो गई अब देखे बैक साइड से फोर्थ फोर्थ रो को हमने सेकिन रो कितरो उल्टा बुनते हुए कंप्लेट करना है ये देखे बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लेट हो गई अब देखे फ्रंट साइड से फिप्त्रो अब फिप्त्रो में देखे पहला फंदा उतारेंगे और देखे नेश्राम ने दो फंदे सीधे बुनने देखे एक और दो ये दो फंदे सीधे धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे धागा पीछे दो फंदे सीधे बुनलेंगे धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे धागा पीछे दो फंदे सीधे धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे धागा पीछे दो फंदे सीधे धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे धागा पीछे लास्ट का फंदा सीधा तो देखे ए फ्रंट साइड से हमारी फिप्त रो कंप्लीट हो गई अब देखे बैक साइड से 6 रो 6 रो को देखे पहला फंदा उतारेंगे और 6 रो को हमने बैक साइड से उल्टा भुनते हुए कंप्लीट करना है यह देखें बैक साइड से हमारी 6 रो कम्प्लीट हो गई अब देखें फ्रन्ट साइड से 7 रो अब से 7 रो में देखें पहला फंदा उतारेंगे धागा अपने साइड अब देखें नेस्ट हमारे यह दो सीधे फंदे हैं इन में से देखें एक फंदा उल्टा बुनेंगे अब देखें नेस्ट हमारे हमने दो सीधे बुन लेने हैं एक दो धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे धागा पीछे दो फंदे सीधे दागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे धागा पीछे दो फंदे सीधे धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनलेंगे धागा पीछे दो फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड लास्ट का फंदा उल्टा, धागा पीछे और देखे जो एक्स्टरा फंदा है इसको सीधा, तो देखे ये फ्रन्ट साइड से हमारी सेवन त्रो कम्पलेट हो गई, आप देखे बैक साइड से एट त्रो, करना है ये देखिए बैक साइड से हमारी 8th row complete हो गई अब देखिए फ्रंट साइड से 9th row, 9th row में हमारा pattern repeat होगा तो देखिए repeat के 1 row पहला फंदा उतारेंगे धागा अपनी साइड अब देखिए याँ पे हमने नेस्ट देखिए फर्स्ट रोग की तरह हमने याँ पे नेस्ट दो फंदे उल्टे बुनने, एक और दो, दो फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनें दागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुन लेंगे धागा पीछे दो फंदे सीधे बुन लेंगे धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे बुनेंगे धागा पीछे लास्ट के दो फंदे देखे सीधे आ जाएंगे और जो हमारा एक्स्ट्रा फंदा है ये भी हमारा सी 9th row आएगी उसको हमने 2nd row के तरह उल्टा बुनते हुए complete करना है यह देखिए front side से हमारी 9th row complete हो गई 9th row में हमारा pattern repeat हो रहा था अब हमने अपने pattern को ऐसे ही repeat करते जाना है और बनके देखे हमारा pattern कुछ इस तरह से आ जाएगा यह देखे बहुती सुन्दर बहुती आसन pattern है आप इसे all project में apply कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो किरपया लाइक करें, share करें, comment करें और आप हमारे चैनल में नहीं हो तो please subscribe करना न भूले, thank you